हैं RR versus DC, Rajasthan Royals versus Delhi Capitals. काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है। आईपीएल का जो है मैच नंबर सेवन है और यहाँ पर आपको राजस्थान रॉयल्स की क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, दिल्ली कैपिटल्स की क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, क्या जो है न्यूज़ वगैरह निकल के आती है और जो है यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टेट्स जानने को मिलेंगे, जैसे कि जो है players battle, head to head के रिकॉर्ड्स और जो है पिच का पूरा डीपली एनालिसिस। इस वीडियो में जो है आपके लिए दो हज़ार रुपीज़ का जो है गिववे भी है, तो गिववे भी यार जरूर से ज्वाइन कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर और बात करते हैं RR vs DC यानी कि Rajasthan Royals versus Delhi Capitals match number seven. काफी डीपली एनालिसिस है, तो चाय कॉफी भाई लेकर आप बैठ जाना, कोल्ड ड्रिंक वगैरह जो भी है, ठीक है, और आराम से पूरा लास्ट तक ये वीडियो देखना। और जो लोग इस वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते हैं ना, मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि वो लोग जो है बहुत कुछ मिस करके जा रहे हैं, बहुत कुछ जो है मिस करके जा रहे हैं। तो वीडियो को यार लास्ट तक देखो और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो भाई वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, आपका एक लाइक जो है काफ़ी मोटिवेट करेगा। अगर हम बात करें इस मैच के बारे में, RR versus DC Wankhede stadium Mumbai के ग्राउंड पे मैच होने वाला है, जहां पे आईपीएल के ऑलरेडी जो है दो मैचेस हो चुके हैं। 15 अप्रैल को ये मैच होगा शाम को सात बज के तीस मिनट पे, सात बजे के आसपास जो है आपको टॉस की इंफॉर्मेशन और प्लेइंग इलेवन सभी चीजें मिल जाएंगी हमारे टेलीग्राम के चैनल पे। अगर हम बात करें यहाँ पर Pitch Report की, तो देखो जो यहाँ की wankhade की जो पिच है ना, ये जो है थोड़ी सी स्मॉल ग्राउंड मानी जाती है, शॉर्ट जो है बाउंड्री है, काफ़ी जो है अच्छा यहाँ पे बैटिंग फ्रेंडली जो है आपको विकेट मिलने वाला है और एक्सपेक्टेड है कि 180 प्लस जो है यहाँ पे स्कोर आपको देखने को मिले। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है वेदर की, तो वेदर जो है क्लियर रहने वाला है और जो है डेफिनेटली फर्स्ट इनिंग में भी जो है अच्छा स्कोर बनेगा, सेकंड इनिंग में भी जो है अच्छा स्कोर बनेगा। Pitch Report जब आएगी तो आपको जो है टेलीग्राम चैनल पे Pitch Report बता दी जाएगी। ग्राउंड के स्टैट्स के बारे में अगर हम बात करें, टोटल जो है इस ग्राउंड पे 75 मैचेस हुए हैं, एवरेज रन जो है 163 का है, फर्स्ट इनिंग का स्कोर जो है 166 का है, जबकि सेकंड इनिंग का स्कोर जो है 154 का है। हाईएस्ट स्कोर की अगर हम बात करें 235 रन इस ग्राउंड पे है और लोएस्ट स्कोर जो है 67 है। अगर हम बात करें यहाँ पर हेड टू हेड के मैचेस की, RR vs DC, तो देखो दोनों के बीच में अब तक 22 मैचेस हुए हैं, जहां पे आरआर ने जो है 11 मैचेस विन किए हैं, जबकि दिल्ली कैपिटल्स ने 11 मैचेस जो है विन किए हैं। एक अमेजिंग सा फैक्ट आपको बताता हूँ, सीजन 2020 में जो है क्या हुआ था कि 2000 मतलब 20 में पिछले सीजन में जो है दिल्ली कैपिटल्स ने दोनों मैच जीते थे और जो है 2019 में भी जो है दोनों जो मैच हुए थे लीग मैचेस, उसको भी जो है दिल्ली कैपिटल्स ने विन किया था। कंटिन्यू जो है चार मैचेस जो है राजस्थान रॉयल्स से दिल्ली कैपिटल्स ने विन किया है। लास्ट सीजन के अगर दो मैचेस का बताऊं आपको, तो दुबई में मैच हुआ था 14 अक्टूबर को, जहां पे दिल्ली कैपिटल्स ने पहले बैटिंग करते हुए 167 का स्कोर किया और उसके जवाब में जो है आरआर की टीम सिर्फ 148 रन जो है बना पाई और 13 रन से जो है ये मैच हार गई। अगर हम बात करें दूसरे मैच की जो कि शारजहां में हुआ था, तो शारजहां तो चूंकि छोटा ग्राउंड था और काफ़ी जो है अच्छा बैटिंग वहां पर देखने को मिला, लेकिन आरआर की टीम जो है एक सौ अड़तीस रन पर आउट हो गई, जबकि दिल्ली कैपिटल्स ने वन का जो है स्कोर किया था। दिल्ली कैपिटल्स ने ये Match जो है 46 रन से विन कर लिया। दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो राजस्थान रॉयल्स अपना लास्ट Match हार के आ रही है, जबकि जो है दिल्ली कैपिटल्स अपना लास्ट का Match जो है विन करके आ रही है इसी सीजन में। अब हम बात करते हैं इस ग्राउंड पे जो मैचेस हुए हैं उसके बारे में। तो देखो इस ग्राउंड पे 12 अप्रैल को Match खेला गया था, जो कि पंजाब और राजस्थान के बीच में खेला गया था, जहां पे पंजाब ने जो है यहाँ पे काफी अच्छा जो है परफॉर्म किया और जो है वो 221 रन उन्होंने जो है पहले इनिंग्स में मारे। उसके जवाब में जो है सेकंड इनिंग में यहाँ पर जो है आरआर की टीम ने 217 रन किए और जो है ये Match जो है चार रन से पंजाब ने विन कर लिया था। 12 विकेट पेसर्स को मिले थे, जबकि एक विकेट जो है स्पिनर को मिले थे। सीएसके वर्सेस डीसी का Match हुआ था 10 अप्रैल को, जहां पे जो है सीएसके ने पहले बैटिंग करते हुए, सॉरी डीसी ने यहां पे पहले बैटिंग करते हुए, सॉरी एक सेकंड जस्ट, यहाँ पे सीएसके ने पहले बैटिंग करते हुए 188 का स्कोर किया। उसके जवाब में जो है दिल्ली कैपिटल्स की टीम 190 का स्कोर की और सात विकेट से जो है ये Match विन कर गई। इस Match में भी अगर आप देखोगे तो टोटल जो है आठ विकेट जो है पेसर को मिले और जबकि एक विकेट जो है स्पिनर को मिले, एक जो है रन आउट था। यानी कि टोटल अगर मैं काउंट करूं बारह आठ जो है बीस विकेट जो है पेसर्स को मिले हैं और सिर्फ जो है दो विकेट स्पिनर को मिला है। तो आप इसी से मान के चल सकते हो कि पेसर्स को जो है यहाँ पे विकेट मिलती है, स्पिनर को जो है उतनी अच्छी यहाँ पे विकेट नहीं मिलती, स्पिनर को विकेट्स नहीं मिलती हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है उसके पहले मैचेस की, तो वो सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई है, आप जो है उसको पढ़ सकते हो। यहाँ पे न्यूज की अगर हम बात करें तो गाइज न्यूज काफ़ी बड़ी आ रही है, राजस्थान रॉयल्स को काफ़ी बड़ा झटका लगा है। बेन स्टोक्स जो कि इनके मेन प्लेयर हैं वो जो है आईपीएल से रूल्ड आउट हो चुके हैं। इनकी जगह पे जो है डेविड मिलर और लिविंग स्टोन के जो है कंधों पे जिम्मेदारी होगी टीम की जो है नैया पार लगाने की। प्लेयर्स बैटल देखते हैं, जो कि हमारी वीडियो का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन रहता है। काफ़ी फोकस करके और ध्यान देके देखिएगा, एक एक चीज़ जो है आपको डिटेल में बताई जाएगी। और हाँ भाई, वीडियो मज़ेदार लग रही हो, अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दो, अभी कभी कर दो। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि आपने जो है लाइक किया है। इस वीडियो को जो है कम से कम भाई पाँच सौ एक हज़ार लोग जो है लाइक कर दो, थोड़ा सा सपोर्ट करोगे आपको तो मैं भी जो है ऐसे ही मेहनत आपके लिए करता रहूँगा। अगर हम बात करें प्लेयर्स बैटल की, तो अमित मिश्रा ने डेविड मिलर को जो है एक बार आउट किया है, जबकि अक्षर पटेल ने संजू सैमसन को दो बार आउट किया है। अमित मिश्रा ने संजू सैमसन को एक बार आउट किया है, लेकिन 19 बॉल करी है, सिर्फ आठ रन दिए हैं, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। रविचंद्रन अश्विन ने जो है संजू सैमसन को एक बार आउट किया है, जबकि आर अश्विन ने डेविड मिलर को दो बार आउट किया है। आर अश्विन ने बटलर को जो है एक बार आउट किया है, जबकि मार्कस स्टोनिस ने बटलर को एक बार आउट किया है। अक्षर पटेल ने बटलर को जो है तैंतीस बॉल करी है, जिसमें चौवालीस रन दिए हैं, कोई भी विकेट नहीं मिला है। उमेश यादव वर्सेज मनन वोहरा की अगर मैं बात करूं, छब्बीस बॉल करी है, तीस रन देके जो है एक बार विकेट लिया है। अब यहाँ पे आपसे गिववे का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। गाइज अगर गिववे का क्वेश्चन आपको बताऊं तो आपको जस्ट टाइप करना है hashtag R R versus D C और आपको बताना है गिववे में आंसर ये कि कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज्यादा विकेट लेगा, कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज्यादा रन मारेगा और जो है यहाँ पे टोटल कितने विकेट्स गिरने वाले हैं दोनों ही टीम को मिला के।
सपोज that दोनों ही टीम में जो है अगर पाँच पाँच छः छः विकेट गिरते हैं तो आपका आंसर जो है ग्यारह हो सकता है, बारह हो सकता है, तेरह, ऐसे जो है करके आप आंसर दे सकते हो। कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन मारेगा, कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा विकेट लेगा और कौन सा प्लेयर जो है सॉरी और जो है यहाँ पे कितने विकेट्स टोटल गिरने वाले हैं दोनों इनिंग्स को मिला के आपको जो है आंसर करना है। अगर बताऊं आपको यहाँ पे दो हज़ार रुपीज़ का Paytm cash, Google Pay, PhonePe आप हमसे ले सकते हो और मैक्सिमम जो है यहाँ पे दस विनर्स होंगे। दो सौ रुपीज़ जो है हर एक जो है जो भी बंदा यहाँ पे विन होगा उसको दो सौ रुपीज़ जो है मैक्सिमम मिलेगा। तो ये जो है आप गिव में जरूर से पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स वर्सेज जो है आरआर के बॉलर्स के बारे में। तो Chris Morris versus Shikhar Dhawan चालीस बॉल करी है, चौवन रन दिए हैं, एक बार विकेट लिया है। श्रेयस गोपाल ने शिखर धवन को दो बार आउट किया है, जबकि उनादकट ने शिखर धवन को इकतीस बॉल करके बावन रन दिए हैं। क्रिस मॉरिस ने अजिंक्य रहाणे को सैंतीस बॉल करी है, तिरपन रन दिए हैं। जोफ्रा आर्चर ने मार्कस स्टोनिस को एक एक बार आउट किया है। क्रिस मॉरिस ने मार्कस स्टोनिस को दो बार आउट किया है, जबकि श्रेयस गोपाल ने मार्कस स्टोनिस को एक बार आउट किया है। रहमान ने पंत को जो है उनतीस बॉल करी है, पचास रन दिए हैं। श्रेयस गोपाल ने पंत को जो है पच्चीस बॉल करी है, अड़तीस रन दिए हैं। उनादकट ने पंत को जो है दो बार आउट किया है, जबकि बेन स्टोक्स ने जो है ये शिखर धवन को एक बार आउट किया है, लेकिन बेन स्टोक्स जो है अब खेलने वाले नहीं है। दोनों ही टीम की यहाँ पे स्कोर डिटेल लिखी हुई है। ये राजस्थान रॉयल्स की स्कोर डिटेल है और ये जो है दिल्ली कैपिटल्स की स्कोर डिटेल है। तो स्कोर डिटेल जो है आप जो भी इंटरेस्टेड हो पढ़ने में वो पढ़ सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करते हैं दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन की। तो प्लेइंग इलेवन पे काफ़ी फोकस करिएगा, ध्यान दीजिएगा। इस बार जो है थोड़ा बहुत आपको चेंजेस वगैरह देखने को मिलेगा, काफ़ी जो है चेंजेस आपको देखने को मे भी मिल सकता है। राजस्थान रॉयल्स की तरफ से अगर हम बात करें तो जोस बटलर के साथ में संजू सैमसंग ओपन करेंगे, उसके बाद शिवम दुबे है, फिर मनन वोहरा है, लिविंग स्टोन या डेविड मिलर में से कोई ये खेलेगा, क्रिस मॉरिस है, राहुल तेवतिया है, श्रेयस गोपाल है, रियान पराग है और जो है एम रहमान के साथ में चेतन सकरिया है। तो ये राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग इलेवन है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने जो है प्लेयर्स का रोल भी लिखा हुआ है। इसमें अगर आप ध्यान दोगे ना तो left handed batsman Sanju Samson, left handed batsman Shivam Dube, left handed batsman जो है यहाँ पर है आपको डेविड मिलर। तो तीन जो है टॉप ऑर्डर में लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, जिसके लिए जो है यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स जो है अपने स्पिनर का यूज कर सकती है। कौन सा स्पिनर? अमित मिश्रा और आर अश्विन, ये जो है दो कल बहुत खतरनाक जो है साबित हो सकते हैं, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन की बात करें, शिखर धवन के साथ में पृथ्वी शाह ओपन करेंगे, वन डाउन पे अजिंक्य रहाणे है, फोर्थ नंबर पे जो है सिमरन हिटमायर है, उसके बाद ऋषभ पंत है, मार्कस स्टोनिस है, अमित मिश्रा है, ऋषभ पंत है, सॉरी ऋषभ पंत बोल रहा हूँ, आर अश्विन है, उसके बाद रवाडा है, फिर नोटजे है, उसके बाद आवेश खान है। प्लेयर्स रोल यहाँ भी लिखा हुआ है। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से भी जो है काफी जो है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, शिखर धवन हो गए, उसके बाद सिमरन हिटमायर हो गए, ऋषभ पंत हो गए। इनके लिए जो है आरआर कौन से बॉलर्स यूज कर सकती है, तो देखो इनके लिए जो है उनके पास जो है काफ़ी अच्छे बॉलर्स हैं। चूंकि लिविंग स्टोन अगर जो है खेलते हैं तो डेफिनेटली ये बॉलिंग करेंगे और काफ़ी जो है अच्छे साबित हो सकते हैं। जबकि अगर हम बात करें तो जो है इनके पास राहुल तेवतिया है, ये भी काफ़ी अच्छी जो है बॉलिंग कर लेते हैं और रियान रियान पराग रहेंगे। तो ये जो है प्लेयर्स तीन ऐसे हो गए जो कि आरआर की तरफ से जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। दोनों ही टीम की अगर हम बात करें रिसेंट परफॉर्मेंस की, तो दोनों ही टीम की रिसेंट परफॉर्मेंस भी मैंने लिखी हुई है। संजू सैमसंग ने तिरसठ बॉल में 119 रन किया लास्ट मैच में। बेन स्टोक्स जीरो पे आउट होके गए, मनन वोरा 12 रन बना के गए, जोस बटलर ने 23 रन मारे, जबकि शिवम दुबे ने 23 रन मारे, रियान पराग ने 25 रन मारे, क्रिस मॉरिस ने दो रन मारे, जबकि राहुल तेवतिया ने दो रन मारे। बॉलिंग किसने कितनी कराई थी, कितना विकेट लिया था वो भी लिखा हुआ है। चेतन साकरिया ने चार ओवर डाले थे, इकतीस रन खाए थे, तीन विकेट लिया था। रहमान ने जो है चार विकेट खाए थे और जो है चार ओवर डाले थे, पैंतालीस रन खाए थे, कोई भी विकेट नहीं मिला था। क्रिस मॉरिस चार ओवर में इकतालीस रन देके दो विकेट लेकर गए थे, जबकि रियान पराग ने सिर्फ एक ओवर किया था और एक विकेट लेकर गए थे। इनकी तरफ से जो है अगर आप देखोगे तो तीन तीन छः और दो है, आठ बॉलर टोटल यूज हुए थे। अगर हम बात करें यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, तो पृथ्वी शाह ने लास्ट मैच में भाई छप्पर फाड़ के परफॉर्मेंस दिया। लास्ट सीजन में जितने ही बड़े फ्लॉप थे इस बार जो है उतने ही बड़े जो है हिट साबित हुए। अड़तीस बॉल में बहत्तर रन किया, शिखर धवन ने जो है चौवन बॉल में पचासी रन किया, जबकि ऋषभ पंत में बारह बॉल में जो है पंद्रह रन किया और मार्कस स्टोनिस ने नौ बॉल में चौदह रन किया। क्रिस वोक्स ने दो विकेट लिए, जबकि आवेश खान ने भी दो विकेट लिए, रविचंद्रन अश्विन को एक विकेट मिला, टॉम कुरान को एक विकेट मिला। अमित मिश्रा ने जो है तीन ओवर किए और सत्ताईस रन दिए, कोई भी विकेट नहीं मिला। मार्कस स्टोनिस ने दो ओवर किए, छब्बीस रन दिए, कोई भी विकेट नहीं मिला। टॉप फैंटेसी पिक्स की अगर हम बात करें तो देखो बैटिंग में संजू सैमसंग और जो है शिखर धवन, ये जो है टॉप फैंटेसी पिक्स रहने वाले हैं। बॉलिंग में चेतन साकरिया, आवेश खान, ये जो है इवन ग्रैंड लीग की भी जो है बहुत बढ़िया चॉइस रहने वाले हैं। अगर जो है यहाँ पे देखो ए नोट जे और जो है रवाडा अगर खेलते हैं फिर तो भाई आवेश खान को शायद से उतना विकेट ना मिले, और जो है थोड़ी बहुत यहाँ पे अगर स्पिनर को जो है विकेट मिलती है तो वो अमित मिश्रा जो है और आर अश्विन लेके जाएंगे। गाइज I hope जो है आपको वीडियो इन्फॉर्मेशन वाली लग रही होगी, अच्छी लग रही हो, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब आपको बताते हैं सबसे बढ़िया application के बारे में। India की जो है सेकंड लार्जेस्ट application है, इस application पे आपको खेलना चाहिए माई टीम इलेवन application पे। रॉयल ब्रो रेफर कोड है, रेफर कोड आप जरूर से डाल दीजिएगा, आपको सौ रुपये साइन अप बोनस मिलेगा। और हाँ गाइज, यहाँ पे आप कोई भी ग्रैंड लीग अगर खेलते हो तो यहाँ पर आप जो है लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट करोगे, काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे बोनस का यूज होता है, बीस परसेंट आप देख सकते हो। बाकी लीग्स में अगर मैं बात करूँ तो पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट तक यहाँ पे बोनस यूज होता है। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे सौ रुपीज़ आपको साइन अप बोनस मिलेगा। इसके ब्रांड एम्बेसडर जो है वीरेंद्र सहवाग है, बिल्कुल ही ट्रस्टेड application है, टाइम टू टाइम आपको विड्रॉ भी मिल जाता है और मैं यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा इन्वेस्ट भी करता हूँ, डेफिनेटली आपको यहाँ पे खेलना चाहिए। अब ड्रीम इलेवन पे चलते हैं, जहाँ पे आपको जो है अपनी टीम दिखाते हैं। यहाँ पे जो है प्लेयर वाइज एनालिसिस करेंगे और जो है अपनी टीम देखेंगे। बहुत ध्यान देके देखिएगा, एक एक चीज़ जो है आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, ये मेरी जो है फाइनल टीम नहीं है, जस्ट फॉर ए सजेशन है और जो है ऐसी टीम्स आप खुद की क्रिएट कर सकते हो। बाकी कल सुबह में जो है हमारी छः ग्रैंड लीग वाली जो है वो वीडियो आएगी कल सुबह में दस बजे के आसपास। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। विकेट कीपर सेक्शन से शुरू करते हैं। Jos Buttler, Sanju Samson, Rishabh Pant, तीन ऑप्शन मिलती है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है तीनों प्लेयर को अपनी टीम में लेके जाइए। मैं जो है तीनों को अपनी टीम में लेके जाने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन में बात करें तो डेफिनेटली शिखर धवन के बाद में यहाँ पर आपको जो है सबसे बढ़िया ऑप्शन मिलती है पृथ्वी साहू की। उसके बाद जो है यहाँ पे रियान पराग की आपको ऑप्शन मिलती है। और अगर ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में जो है मनन वोरा है और सिमरन हिटमायर है, अजिंक्य रहाणे है। डेफिनेटली जो है अजिंक्य रहाणे का वन डाउन अगर बैटिंग ऑर्डर होता है तो काफी अच्छी जो है चॉइस जो है अजिंक्य रहाणे हो जाएंगे कल वाले मैच में। ये मेरी बात आप जरूर से नोटिस करिएगा। मैंने यहाँ पर शिखर धवन, पृथ्वी साहू और रियान पराग को अपनी टीम में लिया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर क्रिस मॉरिस जो है नंबर वन चॉइस रहने वाली है। बेन स्टोक्स को अभी भी इकसठ परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, लेकिन कल जो है ये आंकड़ा लगभग जीरो हो जाएगा या फिर जो है एक परसेंट जो है हो जाएगा। आपको नहीं लेना है। क्रिस वोक्स को जो है डेफिनेटली आपको अपनी टीम में जो है लेना चाहिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि हंड्रेड परसेंट जो है क्रिस मॉरिस को आप अपनी टीम में लेके जाओ। एक और भी बहुत बढ़िया ऑप्शन आपको मिलती है मार्कस स्टोनिस की और राहुल तेवतिया की। इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को आप लेके जाना। हालांकि बैटिंग ऑर्डर जो है थोड़ा सा नीचे है और मुझे नहीं लगता कि जो है बैटिंग अगर आएगी, बैटिंग अगर आएगी भी तो जो है ज़्यादा खेलने के चांसेस शायद से ना मिले। वैसे मार्कस स्टोनिस का जो है थोड़ा हाई मैं इनको बोलूंगा कि आप जो है इनको ज़्यादा प्रेफर कर सकते हो। शिवम दुबे बिल्कुल ही डिफरेंशियल पिक रहेंगी। ओनली जो है पाँच परसेंट लोगों ने अभी तक लिया हुआ है। आप इनको ग्रैंड लीग की टीम में जो है जरूर से यूज करिएगा। विकेट टेकिंग जो है ऑप्शन है, जब चलते हैं तो विकेट लेकर जाते हैं और काफ़ी अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है बॉलिंग सेक्शन में, तो बॉलिंग सेक्शन में देखो आपको जो है अभी तो यहाँ पे लोगों ने लिया नहीं हुआ है, लेकिन कल जो है ये आंकड़ा बिल्कुल ही दूर हो जाएगा सबका और सभी लोग जो है अच्छे अच्छे प्लेयर्स को जो है लेकर आएंगे। जैसे मैं अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो है रबाडा हो गए और तो रबाडा डेफिनेटली कल खेलेंगे तो अपनी टीम में होने चाहिए। उसके बाद जो है यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ए नॉटजे हैं, डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए। उसके बाद देखो एक ऑप्शन आपको मिलती है, आप जिस भी प्लेयर को लेना चाहो ले सकते हो। यहाँ पर जो है आर अश्विन है, साथ ही साथ टॉम कुरान है और जो है एम रहमान है, श्रेयस गोपाल है, अमित मिश्रा है। जिस भी प्लेयर को आप लेना चाहो ले सकते हो। मैं यहाँ पे टॉम कुरान के साथ में जा रहा हूँ। डेफिनेटली आपके पास क्रेडिट भी काफ़ी अच्छा बचा हुआ है, आप क्रेडिट का यूज कर सकते हो। आपके ऊपर वो डिपेंड है कि आप जो है किस प्लेयर के साथ में जाना चाहते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर हम बात करें यहाँ पर तो देखो मेरे जो यहाँ पे कैप्टन की चॉइस रहने वाली है ना, वो थोड़े से जो है मैं यहाँ पे अभी कंफ्यूज हूँ कि किस प्लेयर को जो है कैप्टन वाइस कैप्टन करूँ। बहुत सारे लोगों ने जो है संजू सैमसन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर रखा है। लास्ट मैच में जो है अगर आपको याद होगा तो हमारे जो है ये वाइस कैप्टन थे और लोकेश राहुल जो है उनको हमने कैप्टन बनाया था। वन साइडेड जो है अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया था हमने इसी मैच में जो इनका हुआ था पंजाब का और जो है राजस्थान का। और कल वाले मैच में मेरे जो कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं तो वो जो है थोड़ा सा डिफरेंशियल रहेंगे। मैं यहाँ पर जो है क्रिस मॉरिस को वाइस कैप्टन करूंगा और जो है यहाँ पे कैप्टन मैं जोस बटलर को सोच रहा हूँ करने के लिए, लेकिन जनता का सिलेक्शन यहाँ पर जो है संजू सैमसंग के साथ में जा रहा है, तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे संजू सैमसंग को जो है वाइस कैप्टन कर रखा है। टीम का फाइनल प्रीव्यू आपको दिखा देते हैं। इस टीम में अगर आप देखोगे जोस बटलर को लिया है, संजू सैमसंग है मेरी टीम में, और जो है ऋषभ पंत है, यहाँ पे शिखर धवन है, पृथ्वी साहू है, रियान पराग है, क्रिस वोक्स है, क्रिस मॉरिस है, कगिसो रबाडा है, टॉम कुरान है, ये नोटजे हैं। और जो है यहाँ पे आपको बता दें कैप्टन वाइस कैप्टन मैं इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ क्योंकि दिल्ली की टीम जो है कल मेरी फेवरेट रहने वाली है और दिल्ली की टीम जो टीम जो है मैं मान के चल रहा हूँ कि कल विन कर जाएगी, इसीलिए मैं बोल रहा था कि यहाँ पर जो है कैप्टन वाइस कैप्टन को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। एक दूसरी टीम जो मैंने क्रिएट करी है उस टीम को आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। सेम टीम है लेकिन जो है इस टीम में मैंने चेतन साकरिया को लिया है, रविचंद्रन अश्विन को लिया है, साथ ही साथ जो है वाइस कैप्टन यहाँ पे बनाया है मैंने शिखर धवन को और कैप्टन बनाया है जो है यहाँ पे संजू सैमसंग को। तो ये मेरी दूसरी टीम रहने वाली है, लेकिन जो मेन टीम होगी ना, मेन टीम लगभग मेरी ऐसी ही होने वाली है जिसके साथ में थ्री फोर मेंबर और हेड टू हेड में खेलूंगा। बाकी अगर मैं बात करूं तो कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे हिसाब से जो है यहाँ पर मैं जो है अगर सेकंड इनिंग में अगर दिल्ली कैपिटल्स पहले बैटिंग करती है तो डेफिनेटली मैं जो हूँ यहाँ पे शिखर धवन को जो है कैप्टन करूंगा और वाइस कैप्टन करूंगा ऋषभ पंत या फिर जो है क्रिस वोक्स को, ठीक है। तो ये मेरी जो है टीम ऐसी कुछ बन के निकल आएगी और देखने वाली बात होगी यार कितने प्लेयर पहले तो फॉरनर वाले खेलते हैं, यानी कि ओवरसीज प्लेयर जो है दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर खेलते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कल मॉर्निंग वाला वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और हाँ भाई चैनल को ऐसे ही देखते रहिए। टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। और जो है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही चैनल को।